सोशल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हुआ है जिसमें 16 साल के लड़की ने आरोप लगाया है कि बीजेपी में शामिल होने के बाद उसके पिता को पुलिस ने इस मामले को लेकर चाल लोगों को गरफतार भी किया है मामला है सुदूर उत्री जिले में कि नौर करितलम पंचायत की रहने वाली लड़की का कक्षा ग्यार्मी की छात्रा बताई जा रहे है कि उसके पिता सी के सुकामरन हल में भाजपा में शामिल होते जिसके बाद मार्कसवादी पार्टी के स्थानी कारी करता उन्हें धंका रहे हैं लड़की ने कहा कि उसके पिताब पुर में किसी पार्टी के सदस्य नहीं थे उसने आरोप लगाया ये बहुत दुका था कि बाजपा में उनके शामिल होने की वज़ा से वे लोग उन्हें धंका रहे हैं जिले के एक शिर्च पुलिस अधिकारी ने बताया है कि सुकू मारान ने पुलिस में एक शिकायत दर्च कराई है और इसके आधार पर चार लोग एक खलाब धंकी देने गलत तरीकित रोकने के आरोप में मामला भी डर्च कर लिया गया है SPN 9 नीजरूम की रिपोर्ट